फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ ईद स्पेशल kimami seviyan की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है और ख़ास मौक़ों पे ईद पे बनाई जाती है और बहुत अच्छी भी बनती है और एकदम डिफरेंट इसका टेस्ट होता है। और इसके लिए क्या क्या चाहिए, कैसे बनाया है मैंने, वो सब मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। और अगर आपके पास मावा नहीं है तो क्या आप करेंगे, उसमें डालेंगे, वो भी बताऊँगी आगे।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको ज़रूर क्लिक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी मैं स्टार्ट करती हूँ।
किमामी सेवई बनाने के लिए मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स पे मैंने काजू, बादाम और मैंने किशमिश लिया है। आप और जो लेना चाहे ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ घी लिया है, वन बाउल मैंने सेवई लिया है, सेवई पतली वाली ली है, मिल्क, और यहाँ पे मैंने शुगर वन बाउल, इलायची और मैंने लिया है केसर। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए। और चलिए तो बताते कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चाशनी रख देंगे एक साइड में बनने के लिए। तो मैंने यहाँ पे वन बाउल शुगर लिया है और वन बाउल मैं यहाँ पे वाटर लूँगी। और शुगर आप अपने हिसाब से जितनी क्वांटिटी आप बना रहे हो उस हिसाब से आप लेंगे। और अब मैंने एक कढ़ाई रख दिया है, गर्म हो गया है, उसमें मैंने डाला है घी, हाफ से ज़्यादा घी डाल दिया, थोड़ा मैंने रखा है। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे। तो हमें ड्राई फ्रूट्स एकदम लो फ्लेम पे थोड़ा सा हमें इसको भून लेना है। और इसको भूनने के बाद जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो फिर हम इसको निकाल लेंगे। फिर उसी सेम कढ़ाई में हम ये जो किमामी सेवई है वो बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत लो फ्लेम रखिएगा, नहीं तो किशमिश जल सकता है। तो यहाँ पे हमारी चाशनी भी रेडी। इसको हमें केवल फाइव मिनट्स ही करना है, इसका कोई तार नहीं बनाना है, केवल चीनी घुल जाए और थोड़ा सा हमें फाइव मिनट्स पकाना है। इधर मैंने मिल्क लिया है, उसमें मैंने केसर ऐड किया है। इधर घी लिया मैंने, उसके बाद इसमें मैंने जो सेवई हमने ली है उसको हम यहाँ पे भून लेंगे। इसका कलर अच्छा सा आ जाए तब तक हमें इसको भूनना है। और इसको आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि ये भून रहा है और कितना भूनना है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो आगे मैं बताती हूँ आपको। तो अभी देख सकते हैं आप, इसको हमें लो फ्लेम पे एकदम भुनना है क्योंकि ये बहुत पतली होती हैं तो जलने का डर है। तो आप एकदम लो फ्लेम पे इसको भुनिएगा तब तक जब तक कि ये बिल्कुल इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। तो ये हमारी भुन गई हैं। तो अब यहाँ पे जो हमने शुगर सिरप बनाया है वो यहाँ पे हम ऐड करेंगे। थोड़ा बचा लेंगे, देख लेंगे कितना है, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी जो सेवई है वो गल सकती है। तो आप थोड़ा थोड़ा करके अगर डालेंगे तो फिर नहीं प्रॉब्लम आएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा डाला है, थोड़ा कम लग रहा है मुझे, तो थोड़ा मैं और डाल दूँगी इसमें। तो मतलब अच्छे से इसमें हमें डालना है। तो थोड़ा मैंने और डाल दिया है और ताकि हमारी सेवई अच्छे से खिली खिली बने बिल्कुल। और यहाँ केसर वाला मिल्क भी मैंने ऐड कर दिया है, तो आप देख सकते हैं। और बहुत लोग हैं वो लोग मिल्क नहीं डालते हैं, लेकिन अगर आप डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। और थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है, तो आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो रहा है और सेवई हमारी थोड़ी अच्छे से फूल रही हैं और अच्छे से पक रही हैं। तो इसी तरह से हमें इसको पका लेना, फिर हम इसको कवर कर देंगे और थोड़ी देर पकने देंगे। यहाँ पे हम फिर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिया था, तो इसको हमको इसके अंदर अभी ऐड कर देना है। फिर हम इसको कवर कर देंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनाने में। अब मैंने जो इलायची लिया है वो ऐड कर दिया है यहाँ पे। तो इलायची को ऐड करने के बाद फिर हम कवर कर देंगे इसको। फिर यहाँ पे अच्छे से होने के बाद फिर हमें मावा होता है तो मावा ऐड करना होता है। तो मावा अगर नहीं है आपके पास तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा मिल्क लेना है और मिल्क पाउडर लेना है। तो उसके अंदर मिल्क पाउडर को हम अच्छे से थोड़े से मिल्क में पहले घोल लेंगे इस तरह से, फिर थोड़ा और मिल्क ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा और मिल्क ऐड कर लिया है। तो इसको अगर आप डालते हैं तो जो मावा का टेस्ट है वो आ जाएगा इसके अंदर, देख सकते हैं आप। तो फिर यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर दिया है और फिर इसको मिक्स करने के बाद फिर हम इसे कवर कर देंगे। तो जो मावा का टेस्ट है वही आ जाएगा, क्योंकि मिल्क पाउडर से ही मावा का टेस्ट एकदम बढ़िया आ जाएगा। तो अगर नहीं है मावा तो आप चिंता ना करें और आप मिल्क पाउडर हो तो उसको ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेवइयाँ हमारी एकदम परफेक्ट रेडी हो गई हैं, देख सकते हैं आप कितनी अच्छी बनी है एकदम। तो चलिए सर्व कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स हमारी kimami seviyan रेडी हो गई हैं और ये बहुत ही अच्छी बनी है, एकदम खिली खिली बनी है। और आप इस ईद पे ज़रूर बनाइए, खाइए और अपने फैमिली को भी खिलाइए और आपको ज़रूर पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली में। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि अगर मेरी न्यू रेसिपी आती है तो आपका उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि मेरी रेसिपी आप लोग को कैसी लग रही है और मुझे नेक्स्ट रेसिपी कौन सी लानी चाहिए आप भी बताया कीजिए ताकि मैं वो रेसिपी बनाऊं। और अगर आपको पसंद आती है तो आप शेयर भी किया कीजिए ताकि और लोगों को भी पता चले। और चलिए तो फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home, stay safe, bye bye, happy Eid.